जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्ताब सभी का आपके अपने चैनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है अगर आप इस वीडियो में आज हम बात करने वाले एक बहुत यूनिक टॉपिक पर कि आप ये कभी न उतारे महिलाओं के त्योंकि मैंने कहीं सारी महिलाओं से बात किया कहीं सारी जातकों से बात करने के बाद मुझे ऐसा अनुभा हुआ कि ये जो विशय है जिसे हम हमें नहीं चढ़ना चाहिए जो विशय है जो हम आम भाशा में हम आम जीवन में बहुत ये आसानी से ले लेते हैं लेकिन ये बहुत बड़ा म प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करें ताकि आपको हमेश अच्छे और सकारात्मक वीडियो में तो हम आज बात करने वाले हैं इस वीडियो में महिलाओं की यह चीज कभी भी जाने अन जाने में आप न उतारें और इस से कई सारी परिशानी हमारी खड़ी हो सकती है वो सब्सक्राइब करें चैनल से जुड़ें कमेंट्स में आप लिखें और अगर आप अपने कुंड़िक आनलेसिस करवारा चाते हैं तो स्कृट पर नमबर चल रहे हैं आप आसानी से वार्कसप पर अपोइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं तो सबसे पहली मुद्दे की कर रहे हैं वह महिलाओं की इजट महिलाओं का सम्मान महिलाओं का चलित्र हम यहां से वीडियो को बहुत बारिकी से और बहुत चीजों को गंभीरता से समझना है क्योंकि अगर नहीं समझेंगे तो बहुत से डिस्टरब हो जाएगी भगवान करश्न ने कहा कि जिस घर में महिलाओं की इजट नहीं होती है जिस घर में जो व्यक्ति महिलाओं का सम्मान नहीं करता है और पूरी मानवता का अपमान करता है महिलाओं देवी का सुरूप है और वो इस जीवन के लिए सबसे इस जीवन की मूल भूत चीज है वो इस जीवन जो आप जी रहेंगे इसकी new है वो और उसका जीवन है वो तो सबसे पहली बात है कि हम महिलाओं की चरित्र के बारे में महिलाओं की इज़त के बारे में बिना कुछ जाने सोचे किसी भी महिला के बारे में हम हमारे हिसाब से मन गड़न चीजे बना कर कुछ भी बाते कह देते हैं किसी के लिए भी या कोई भी धारणाय कर लेते हैं वो गलत है यह जो इज़त उतारने का जो पूरा एक सीनियर्य है क्योंकि जो अकेली महिला होती है जो अपने जीवन को सवाइब करती है उसके लिए कई सारी परिशानिया और कई सारी चीजे उसे फेस करना पड़ती है और ये इस यूग में बहुत जादा देखा जा रहा है कि लोग तरह तरह की बाते करते हैं लोग तरह तरह का माइंड सेटप बना लेते हैं और जो है नहीं जो सच पर आधारित नहीं है तो प्लीज दोस्तों इस तरह की विचारधारा को इस तरह की विचारों को आप खंडन करें क्योंकि जब तक हम किसी भी चीज की सत्यता तक नहीं पोस्ते हैं किसी चीज की सत्यता हमें नहीं पता है हमें हमारा point नहीं रखना चाहिए और हमें उस तरह पर बात नहीं करना चाहिए खासकर चरीत्र पर उनकी इज़त के उपर तोकि वो उनका सम्मान है वही देवी है वही शक्ती है और हम उस पर देवी का सम्मान हम कर रहे हैं फ्शुशे को लेकर वम इस तरह की बाते कर रहें, तो यह सही नहीं है, इससे हमारे 9 के 9 ग्रह जो हो नेगेटीव वे में जाते हैं और हमेशा गलती परिणाब देंगे, कभी हमें परिणाम नहीं देंगे दोस्टों, तो प्लीЗ में आपसे हाट जोड़कर निमय दानी कि कोई भी रखती इसमें इसमें महिलाए भी आई है। मैं पुरुशों कहीं बात करूं इसमें महिलाए भी सामिले है। लोग जो लोग इस तरह की बाते करतें उनका बाइखोट करें और इसे किसी भी बात को सुनने से पहले आप दो मिट रुख जाए कि ये बात हमें नहीं सुनना चाहिए और इस तरह की बातों में हमारा ध्यान हमारा समय बरबारत नहीं करना चाहिए क्योंकि एक जीवन का सवा बखले श्याक्टिकासा